नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। 2024 का कैलेंडर जारी, छुट्टियों में हुई कटौती। लौह पुरुष भारत रत्न सरदार वल्लभ भाई पटेल की पुण्यतिथि आज। BSEB matric और इंटर के छात्रों को मुफ्त मिलेगी गेस पेपर और गाइड। बीपीएससी 69वीं मुख्य परीक्षा के लिए बढ़ाई आवेदन की तारीख। MS Dhoni की जर्सी हुई रिटायर। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। 2024 का कैलेंडर जारी, छुट्टियों में हुई कटौती। बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के आदेश पर राजभवन सचिवालय से बिहार के कॉलेजों की 2024 की छुट्टी का कैलेंडर जारी कर दिया गया है, जिसके अनुसार 2024 में 3 छुट्टियां कम रहेंगी। बता दें कि वर्ष 2023 में कॉलेजों में जहां 92 दिन की छुट्टी थी, वहीं 2024 में यह छुट्टी की संख्या 89 है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 2024 के कैलेंडर में जवाहरलाल नेहरू की जयंती, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती, कर्पूरी ठाकुर, बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह और अनुग्रह नारायण सिंह की जयंती पर भी कॉलेज खुले रहने की बात कही गई है। जबकि वर्ष 2023 में इन महापुरुषों की जयंती पर छुट्टी थी, वहीं लोक नारायण जयप्रकाश नारायण की जयंती की छुट्टी 11 अक्टूबर को दी गई है, जो 10 अक्टूबर से 13 अक्टूबर तक दुर्गा पूजा की छुट्टी में शामिल है। शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में पकड़े गए 5 Munna Bhai. बिहार शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के दूसरे चरण के तहत राज्य के 9 जिलों के 184 परीक्षा केंद्रों पर बीते दिन प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए परीक्षा आयोजित की गई थी, जिसमें कुल 5 Munna Bhai पकड़े गए, जो दूसरे की जगह बैठकर परीक्षा दे रहे थे। बता दें कि इन 5 Munna Bhai में से बिहार की राजधानी पटना से 1, दरभंगा और मुजफ्फरपुर से 2-2 फर्जी अभ्यर्थी शामिल हैं। बताया जाता है कि मुजफ्फरपुर के चैपमैन केंद्र पर परीक्षा शुरू होने से पहले परीक्षार्थियों का फिंगरप्रिंट चेक किए जाने के दौरान यूपी के आदित्य कुमार का फिंगरप्रिंट मैच नहीं हो पाया, जिसके बाद जब उससे कड़ाई से पूछा गया तो उसने अपना नाम प्रभाकर कुमार बताया और बताया कि वह जहानाबाद का रहने वाला है। विश्वविद्यालयों के कुलपतियों को लेकर KK Pathak का नया फरमान। बिहार के शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब उनके द्वारा राज्य के विश्वविद्यालयों के कुलपति को लेकर फरमान जारी किया गया है, जिसके तहत चालू खाते के पैसे को बचत खाते में ट्रांसफर करने को कहा गया है। बता दें कि इससे पहले KK Pathak के द्वारा बीते नवंबर महीने में 2 विश्वविद्यालयों के कुलपतियों, प्रति कुलपतियों, कुल सचिवों, परीक्षा नियंत्रकों, वित्त पदाधिकारियों एवं वित्त प्रमिशनों का वेतन स्थगित करने का आदेश दिया गया था। इससे राजभवन और शिक्षा विभाग आमने सामने हो गए थे। बता दें कि इससे पहले भी KK Pathak कुलपतियों का वेतन रोकने का आदेश दे चुके हैं। तब मुजफ्फरपुर के BRA Bihar विश्वविद्यालय के प्रभारी VC और प्रोफेसर VC का वेतन रोका गया था। लौह पुरुष भारत रत्न सरदार वल्लभ भाई पटेल की पुण्यतिथि आज।
आज यानी कि 15 दिसंबर के दिन ही वर्ष 1950 में लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की मुंबई में निधन हो गया था। मालूम हो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत देश के पहले उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री थे। इन्हें लौह पुरुष की उपाधि महात्मा गांधी के द्वारा दी गई थी। इन्होंने 562 छोटी बड़ी रियायतों को भारतीय संघ में विलीनीकरण करके भारतीय एकता का निर्माण करने का काम किया था। उन्हें साल 1991 में मरणोपरांत के बाद भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। सरदार पटेल के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नेतृत्व किया गया। 1934 से 1937 के बीच उन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यह सरदार पटेल का ही विजन था कि भारतीय प्रशासनिक सेवाएं देश को एक रखने में अहम भूमिका निभाएगी। उन्होंने सिविल सर्विसेज को देश का स्टील फ्रेम कहा था। वहीं सरदार वल्लभ भाई पटेल की पुण्यतिथि के अवसर पर राजकीय समारोह में उनकी आदमकद प्रतिमा पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा पुष्पांजलि अर्पित कर नमन किया गया। BSEB matric और इंटर के छात्रों को मुफ्त मिलेगा गेस्ट पेपर और गाइड। वर्ष 2024 के लिए बिहार शिक्षा विभाग के द्वारा राजकीय एवं राजकीयकृत प्रारंभिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों का परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया गया है। वहीं परीक्षा कैलेंडर में माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों को अधिकृत किया गया है कि बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी के लिए बाजार में उपलब्ध और छात्रों के बीच लोकप्रिय गेस्ट पेपर, मॉडल प्रश्न पत्र एवं गाइड आदि को विद्यालय के छात्र कोष या विकास कोष से खरीद कर उपलब्ध कराएं। जिन विद्यालयों में राशि नहीं है वह जिला शिक्षा अधिकारी से पैसा मांग सकते हैं। कक्षा 10वीं और 12वीं के विद्यार्थियों को बोर्ड परीक्षा की तर्ज पर प्रत्येक सप्ताह मॉक एग्जामिनेशन कराया जाएगा। इसके लिए OMR का प्रबंधन विद्यालय के कोष से कराया जाएगा। बिहार के 8 IAS अधिकारी को मिला प्रमोशन। बिहार सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार के 8 IAS अधिकारियों को प्रमोशन दिया गया है। बता दें कि जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार जिन 8 IAS अधिकारियों को प्रमोशन मिला है उनमें सुहर्ष भगत, अमन समीर, प्रशांत कुमार, CH Manish Kumar Meena, Sawan Kumar, Sajjan Kumar, J Priyadarshini और तुषार सिंगला के नाम शामिल है। मालूम हो कि इससे पहले शिवहर DM Pankaj Kumar समेत 26 IAS अधिकारी को प्रमोशन मिला था। बता दें कि बिहार के अलग अलग विभागों में प्रमोशन का काम तेजी से चल रहा है। सचिवालय सेवा के 523 कर्मियों को विभिन्न पदों पर प्रमोशन दिया गया है। राजस्व विभाग में 56 CO को DCLR बनाया गया। इसके अलावा दूसरे विभागों में भी लंबित प्रोन्नति पर काम किया जा रहा है। शिक्षक भर्ती पूरक रिजल्ट के अभ्यर्थियों की जनपद आवंटन की सूची जारी। प्रथम चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा के पूरक परीक्षा फल में सफल अभ्यर्थियों की जिला आवंटन की सूची बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा जारी कर दी गई है, जिसमें वर्ग 1 से 5 तक के लिए 2 विषयों सामान्य अध्ययन और उर्दू और वर्ग 9 से 10 के लिए 7 विषयों में सफल अभ्यर्थियों की जिला आवंटन सूची और वर्ग 11 से 12 में 5 विषयों अंग्रेजी, मैथ्स, जूलॉजी, बिजनेस स्टडीज और कंप्यूटर साइंस के अभ्यर्थी शामिल है। ऐसे में वो अभ्यर्थी जिन्होंने इस परीक्षा में भाग लिया था वह आयोग की वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in पर जाकर संबंधित सूची में अपनी नियुक्ति का जिला चेक कर सकते हैं। इस बात की जानकारी अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा ट्वीट कर दी गई है। उन्होंने कहा कि हमने अपने पोर्टल पर TRE 2.0 के स्कैन किए गए OMR upload करना शुरू कर दिया है। सभी विषयों के लिए इसे पूरा करने में 10 से 15 दिन लग सकते हैं। इस बार स्कैन किए गए OMR में स्कैन रीडिंग भी शामिल होगी। Bihta Airport का इस दिन से निर्माण कार्य होगा शुरू। Bihta Airport का टेंडर अगले माह निकलेगा और फिर फरवरी से इसका काम शुरू हो जाएगा। बता दें कि Bihta Airport के प्रस्ताव को बीते जुलाई माह में ही वित्तीय स्वीकृति मिल गई थी, वहीं अब इसे प्रशासनिक स्वीकृति भी मिल गई है। ऐसे में अब टेंडर निकालने की भी प्रक्रिया शुरू हो गई है। बता दें कि अगले महीने के पहले सप्ताह में इसका टेंडर निकाले जाने की संभावना है। Bihta Airport पर सिविल एनक्लेव निर्माण के लिए पहले चरण में राज्य सरकार के द्वारा 126 एकड़ जमीन दी गई है, जिसमें से 108 एकड़ जमीन टर्मिनल भवन के निर्माण के लिए और 18 एकड़ जमीन स्टेट हैंगर के निर्माण के लिए दी गई है। वहीं इन सबके अलावा टर्मिनल भवन के निर्माण के लिए अतिरिक्त 8 एकड़ जमीन की मांग भी की गई थी, जिसे राज्य सरकार की ओर से स्वीकृत कर लिया गया है और अब केवल इसका नोटिफिकेशन जारी किया जाना है। बोधगया पहुंचे धर्मगुरु दलाई लामा। आज यानी कि 15 दिसंबर 2023 को बिहार के बोधगया में बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा का आगमन हो गया है। बता दें कि वो विशेष फ्लाइट से गया एयरपोर्ट पहुंचे। इसके बाद सड़क मार्ग से बोधगया के लोगों के द्वारा उनका भव्य स्वागत किया गया। वहीं उनके आगमन को लेकर कल यानी कि 16 दिसंबर से लेकर 20 दिसंबर तक ट्रैफिक में कुछ बदलाव किए जाएंगे। बता दें कि 16 दिसंबर से 20 दिसंबर और 29 दिसंबर से 3 जनवरी तक के लिए ट्रैफिक प्लान तैयार किया गया है, जिसके तहत नोट 1 से महाबोधि मंदिर एवं कालचक्र मैदान की ओर से बड़े वाहनों का प्रवेश वर्जित रहेगा। एम्बेसी मोड़ से महाबोधि मंदिर की ओर बिना पास का कोई वाहन प्रवेश नहीं करेगा। वहीं 29 दिसंबर से 3 जनवरी तक एवं जिस दिन भी दलाई लामा के द्वारा मंदिर परिसर, कालचक्र मैदान या आसपास कोई कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा, उस दौरान एम्बेसी मोड़ से वर्मा मोड़ के तरफ सभी प्रकार के वाहनों का प्रवेश वर्जित रहेगा। इसके साथ ही रूटों में कई अन्य बदलाव भी किए गए हैं। बता दें कि धर्मगुरु दलाई लामा एक पखवाड़े से अधिक समय तक बोधगया में प्रवास करेंगे और साथ ही अपने कई कार्यक्रम भी चलाएंगे। बीपीएससी 69वीं मुख्य परीक्षा के लिए बढ़ाई आवेदन की तारीख। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो बीपीएससी 68वीं और 69वीं मुख्य परीक्षा में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से दोनों परीक्षाओं को लेकर एक सूचना जारी की गई है। इस बारे में आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा गया है कि हमने अपने पोर्टल पर 68वीं सीसीई मुख्य परीक्षा की सभी स्कैन की गई अमूल्यांकित प्रतियां अपलोड कर दी है। एकीकृत 69वीं सीसीई मुख्य परीक्षा आवेदन पत्र जमा करने की अंतिम तिथि विलंब शुल्क के साथ 16 दिसंबर 2023 तक बढ़ा दी गई है। बता दें कि अभ्यर्थी 68वीं सीसीई मुख्य परीक्षा की सभी स्कैन की गई अमूल्यांकित प्रतियां आयोग की वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं।
बिहार की नदी जोड़ योजनाओं में केंद्र सरकार से मांगा सहयोग। राष्ट्रीय जल विकास अभिकरण की 37वीं वार्षिक सामान्य बैठक तथा नदी जोड़ परियोजना के लिए गठित विशेष समिति की 21वीं बैठक में बिहार सरकार के जल संसाधन तथा सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री संजय कुमार झा के द्वारा बिहार की नदी जोड़ योजनाओं में सहयोग करने के लिए केंद्र सरकार से मदद मांगी गई है। उन्होंने कहा कि बिहार की महत्वाकांक्षी कोसी मेची नदी जोड़ परियोजना को नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान में शामिल करते हुए 60:30:10 के फंडिंग पैटर्न पर स्वीकृति दी जाए, जिससे राज्य के सीमांचल क्षेत्र के 4 जिलों में 2.14 लाख हेक्टेयर क्षेत्रफल को सिंचाई की सुविधा मिल सके और कोसी नदी की बाढ़ को नियंत्रित किया जा सके। उन्होंने कहा कि यदि 60 केंद्रांश अनुपात 40 राज्यांश के फंडिंग पैटर्न पर स्वीकृति प्रदान की जाती है तो राज्यांश की राशि के लिए विश्व बैंक से ऋण प्राप्त करने की अनुमति प्रदान की जाए। तेज प्रताप के जबड़ा फैन ट्वीट पर विवाद। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और बिहार सरकार में पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव के द्वारा अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक तस्वीर शेयर कर ट्वीट करते हुए लिखा गया था कि आज मैं अपने जबड़ा फैन से मिला जिसने अपने सीने पर मेरा टैटू बना रखा है। इस असीम प्यार और सम्मान के लिए अंतर्मन से धन्यवाद। जीवन में सम्मान और प्रतिष्ठा का यह प्रतिरूप है जिसे आजीवन याद रखूंगा और इनके लिए हर समय किसी भी परिस्थिति में सहायता के लिए तैयार रहूंगा। वहीं अब इस पर आलोक शर्मा नामक एक युवक के द्वारा इस पोस्ट को लेकर तंज कसते हुए ट्वीट कर लिखा गया है कि तो आज आपकी मुलाकात इस लड़के से हुई। 3 दिन पहले आपने तिरुपति में अपने बाल मुंडवाए थे। तेजू भैया, आपके बाल इतनी तेजी से कैसे बढ़ जाते हैं? आप पुरुष ही नहीं महापुरुष हैं। दरअसल तेजस्वी यादव के द्वारा जो पोस्ट शेयर किया गया है उसमें तेज प्रताप यादव के बाल बड़े हैं, जबकि वह कुछ दिनों पहले तिरुपति गए थे जहां उन्होंने अपने बाल मुंडवाए थे। सीएम नीतीश की वाराणसी रैली स्थगित होने पर जेडीयू का दावा। 24 दिसंबर को वाराणसी में प्रस्तावित बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की रैली स्थगित हो गई है। ऐसे में अब जेडीयू की ओर से योगी आदित्यनाथ पर गंभीर आरोप लगाए गए हैं। बता दें कि जेडीयू के यूपी प्रभारी श्रवण कुमार के द्वारा कहा गया कि भाजपा सरकार ने जानबूझकर सीएम नीतीश की रैली को रद्द कराने की साजिश रची। इसके लिए रोहनिया के इंटर कॉलेज के प्रशासन पर दबाव बनाया गया। उन्होंने कहा कि जब हमने जनसभा करने के लिए कॉलेज प्रशासन से अनुमति मांगी तो 5 दिनों तक प्रबंधक ने हम लोगों को कहा कि हम जनसभा कर सकते हैं, लेकिन छठे दिन हमारे प्रतिनिधियों को कहा गया कि हम पर दबाव है, हमारे कॉलेज की मान्यता रद्द करने की धमकी दी जा रही है, हमारे कॉलेज पर बुलडोजर चलाने की धमकी दी गई है। इस हालत में आपको जनसभा करने के लिए यहाँ अनुमति देना संभव नहीं है। सीएम नीतीश की रैली रद्द होने पर गिरिराज सिंह का बयान। केंद्रीय मंत्री और बेगूसराय सांसद गिरिराज सिंह के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की वाराणसी की रैली रद्द होने पर तंज कसते हुए कहा गया कि नीतीश कुमार के पास कोई वोट बैंक नहीं है, वाराणसी में उनके पास लोग जुड़ते ही नहीं, तो फिर ऐसे हालात में उन्होंने अपनी रैली रद्द नहीं की होती तो और क्या किए होते। उन्होंने कहा कि यह चले हैं घोड़ा के साथ मेढक बनकर नाल टुकवाने के लिए। इसके साथ ही उन्होंने अडानी के बिहार में उद्योग लगाने पर कहा कि राहुल गांधी और इंडी गठबंधन का यह बचकाना हरकत है, इनके पास मोदी के खिलाफ बोलने के लिए कुछ तो है नहीं, बस अदानी को लेकर या इधर उधर की बातों को लेकर झूठ फोर्स की बात करते रहते हैं।
MS Dhoni की जर्सी हुई रिटायर। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने के 3 साल बाद भारतीय क्रिकेट बोर्ड के द्वारा खेल में उनके योगदान को सम्मान देते हुए उनके द्वारा पहने गए जर्सी नंबर 7 को रिटायर करने का फैसला लिया गया है। मालूम हो कि पहले यह सम्मान क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर के वो वर्ष 2017 में दिया गया था। वहीं अब इस सूची में धोनी का भी नाम जुड़ गया है। बता दें, क्रिकेट बोर्ड के द्वारा युवा खिलाड़ियों और वर्तमान भारतीय टीम के खिलाड़ियों को MS Dhoni की नंबर 7 जर्सी नहीं चुनने के लिए कहा गया है। एक नियम के रूप में आईसीसी खिलाड़ियों को 1 और 100 के बीच कोई भी संख्या चुनने की अनुमति देती है, पर भारत में विकल्प सीमित है। वर्तमान में टीम इंडिया के नियमित खिलाड़ियों और दावेदारों के लिए लगभग 60 नंबर चिन्हित है। अब बढ़ते हैं आज के 5 सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, Bihta Airport में स्टेट हैंगर के निर्माण के लिए कितनी एकड़ जमीन दी गई है? ऑप्शन ए 126 एकड़, ऑप्शन बी 108 एकड़, ऑप्शन सी 18 एकड़, ऑप्शन डी 8 एकड़। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 18 एकड़। अगला सवाल, बीपीएससी 69वीं मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन की तारीख कब तक बढ़ाई गई है? ऑप्शन ए 16 दिसंबर 2023, ऑप्शन बी 17 दिसंबर 2023, ऑप्शन डी 18 दिसंबर 2023, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 16 दिसंबर 2023। अगला सवाल, बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा वर्ग 1 से 5 तक के लिए कितने विषयों की जिला आवंटन की सूची जारी कर दी गई है? Option A 2, option B 4, option C 6, option D 8। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 2। अगला सवाल, लौह पुरुष भारत रत्न सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत रत्न से किस वर्ष सम्मानित किया गया था? Option A 1950, option B 1975, option C 1980, option D 1991। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 1991। अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी की जर्सी नंबर क्या थी? Option A 4, option B 6, option C 7, option D 10। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 7। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, रंजीत मिश्रा, अनवर करीम खान, ऋषिकेश शाह, नोनो गोलू कुमार, बाबूलाल मरांडी, अरुण कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, रवि कुमार राम, सचिन कुमार, हीना सिद्दीकी, बिट्टू कुमार, धीरज कुमार यादव, रवि मोहन वर्मा, राम प्रवेश कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की पुण्यतिथि पर आप क्या कहना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।